आप एनजीओ की तरफ क्यों डाइवर्ट हुए? आप एनजीओ में क्यों आना चाहते हैं? भारत में एक गैर सरकारी संगठन को पंजीकृत कराने के लाभ क्या होते हैं? काजल, अगर किसी को एनजीओ में जाना है तो उसके अंदर क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए आपके हिसाब से? So good morning friends, welcome to P D classes. Today a very important session for all those who want to make their career for N G O interview. I hope students today's interview will be benefit for those who are going for N G O. और मेरा मानना है कि हमारे दोनों चैनल पीडी क्लास और इंटरव्यू गाइड से आप पर्सनालिटी डेवलपमेंट, बॉडी लैंग्वेज के इंटरव्यू सीख रहे हैं, बहुत कुछ देख रहे हैं और बहुत कुछ वहां से आप जान रहे हैं कि क्या क्या नई चीज हो सकती है। रिगार्डिंग स्पोकन इंग्लिश भी हमने आपको बहुत से वीडियोस अपने दोनों चैनल्स पर दे रखे हैं। तो चलिए मैं welcome करता हूं सबसे पहले आपका। काजल, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि एनजीओ को हम डिफाइन कैसे करते हैं, means what do you mean by the word N G O?
Sir, N G O गैर लाभकारी स्वैच्छिक नागरिकों का समूह है जो स्थानीय, राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोगों की भलाई के समर्थन के लिए आयोजित किया गया है।
ओके, तो एनजीओ की कुछ ड्यूटीज के बारे में बताइए हमें।
एनजीओ लोकतांत्रिक प्रक्रिया को समृद्ध करते हैं।
ओके
सर, इनका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करते हैं, ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करते हैं, economic growth and social progress को भी प्रमोट करते हैं।
okay ओके आप एनजीओ की तरफ क्यों डाइवर्ट हुए? आप एनजीओ में क्यों आना चाहते हैं?
सर, ये ऑर्गेनाइजेशन वैल्यू बेस्ड होती है और मिशन ड्राइवन होती है।
ओके
सर, मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती हूँ और ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करना चाहती हूँ।
ओके तो मुझे आप बता सकते हैं कि एनजीओ रजिस्ट्रेशन के बेनिफिट क्या होते हैं?
हाँ जी। एनजीओ को लीगल स्टेटस मिलता है और एनजीओ स्ट्रॉन्ग होता है और टैक्स बेनिफिट मिलते हैं।
ओके ओके क्या आप बता सकते हैं कि सेक्शन एटी जी का बेनिफिट क्या होता है?
सर, इसमें डोनेशन के द्वारा टैक्स बेनिफिट लिया जा सकता है।
ओके, क्या आप बता सकते हैं कि पहला गैर सरकारी संगठन कौन सा था?
एंटी स्लेवरी सोसाइटी जो अठारह सौ उनतालीस में बना था।
ओके, आ, बहुत से क्वेश्चंस आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं ये आपसे जानना चाहूंगा कि गैर सरकारी संगठन के संस्थापक कौन थे?
सर, महात्मा गांधी जी इसके संस्थापक थे जो उन्हें प्रभावशाली बनाया गया था।
ओके, तो क्या आप बता सकते हैं कुछ गुजरात के ऐसे एनजीओ जो बहुत फेमस रहे हैं?
हाँ जी। हाँ जी सर, जैसे एकलव्य, दिशा और सेवा।
ओके, वेरी नाइस। अच्छा, बजट कितने प्रकार के होता है?
सर, बजट तीन प्रकार के हैं, balanced budget, surplus budget and deficit budget.
Okay, आ, क्या आप सोशल मार्केटिंग के फोर पीस बता सकते हैं?
Yes sir.
बताइए।
Product, price, place and promotion.
Very nice. Three types की एडवोकेसीज होती है, तो क्या आप बता सकते हैं कि वो थ्री टाइप की एडवोकेसी कौन सी होती है?
Yes sir.
बताइए।
Self advocacy and individual advocacy and system advocacy.
right, बहुत बढ़िया। अच्छा बताइए कि एनजीओ निर्माण की तारीख से आयकर छूट के लिए पंजीकरण के लिए अधिकतम समय अवधि आवेदन क्या होता है?
Sir, one year.
भारतीय पंजीकरण अधिनियम का उद्देश्य क्या है?
सर, भारत सरकार के राजस्व को उत्पन्न करना।
ओके, ट्रस्ट की प्रॉपर्टी को होल्ड कौन करता है?
ट्रस्टीज।
राइट।
काजल, क्या आप कुछ चैलेंजेस बता सकते हैं जो एनजीओ सोसाइटी को फेस करने पड़ते हैं?
Yes sir.
बताइए।
सर जैसे धन की कमी, रणनीति का अभाव, नेटवर्किंग का अभाव और रख रखाव का अभाव।
Okay, यस, very right. चलिए काजल, मुझे ये बताइए कि एनजीओ को फंडिंग कैसे मिलती है?
सर प्राइवेट डोनेशन से और लीगल एजेंसियों से और निजी क्षेत्र के लाभकारी कंपनियों से।
Okay, right, very right. और फिलेंथ्रोपिक फाउंडेशंस बहुत होती है जो एनजीओ को फंडिंग्स करती है। मुझे एनजीओ की कुछ विशेषताओं के बारे में बताइए।
सर ये स्वेच्छा से गठित होती हैं और सरकार से स्वतंत्र होती हैं, और इन्हें कोई निजी लाभ नहीं होता और और ये लोगों के ज़रूरत ज़रूरतमंद लोगों के सहयोग के लिए तैयार होती हैं।
ओके okay, मुझे बताइए कि वे कौन से कार्य हैं जिन्हें पंजीकृत एनजीओ को संदर्भित किया जाना चाहिए?
सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम और भारतीय न्यास अधिनियम।
Okay, very right. अच्छा, ये बताइए मुझे कि एनजीओ कितने प्रकार के होते हैं?
सर एनजीओ कई प्रकार के होते हैं, जैसे national N G O, international N G O and city wide N G O और community based N G O.
बिल्कुल right, Very right. अच्छा, सोसाइटी बनाने के लिए किन दस्तावेजों की आवश्यकता होती है?
Sir PAN card, निवास प्रमाण, एसोसिएशन ज्ञापन, सोसाइटी के नियम विनियम, कवरिंग लेटर एंड पते का प्रमाण, सदस्यों की सूची एंड घोषणा।
ओके, राइट, बहुत बढ़िया। अच्छा, बताइए मुझे कि भारत में एक गैर सरकारी संगठन को पंजीकृत कराने के लाभ क्या होते हैं?
समाज के सामाजिक कानूनों व नैतिक मानदंडों को मजबूत करता है।
Very right. काजल, मुझे बताइए कि ट्रस्ट पंजीकरण के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या क्या चाहिए?
Personal details, address proof, ownership proof.
Okay, yes, okay. तो पर्सनल डिटेल में हमें क्या क्या चीज देखनी होती है?
Sir personal detail में जैसे एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर, ये सब आता है।
ओके, चलिए मुझे बताइए एड्रेस प्रूफ में हमें क्या चाहिए होता है
Voter I D, driving licence, passport I D.
और ऑनरशिप प्रूफ में हमें क्या चाहिए होता है?
Sir electricity bill and house tax receipt.
Okay, हाँ, जितने भी क्वेश्चंस मैं आपसे पूछ रहा हूँ you are trying your best. चलिए मुझे ये बताइए, who developed the code of ethics and conduct for N G O?
WANGO.
Okay, World Association of Non Governmental Organization.
Yes sir.
चलिए काजल, अब मैं आपके बारे में कुछ जानना चाहता हूँ, आपकी हॉबीज क्या है?
सर मुझे नई नई जगहों पे जाना और नए नए लोगों से मिलना बहुत पसंद है।
ओके, और आपकी स्ट्रेंथ्स क्या है?
सर मैं पंचुअल हूँ और ऑनेस्ट हूँ।
ओके, और आपकी कोई वीकनेस?
यस सर, मैं बातें बहुत करती हूँ।
ओके, तो मुझे लगता है एनजीओ आपके लिए बेस्ट रहेगा।
<laughs> Yes sir.
काजल, मुझे बताइए कि अगर किसी को एनजीओ में अपना करियर बनाना है तो उसके अंदर क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए?
सर उसका नेचर एडजस्टेबल होना चाहिए और उन्हें नई नई जगह पे जाने का एक्सपीरियंस होना चाहिए, नए नए दोस्त बनाने आने चाहिए उसे।
राइट, ओके। काजल, हमारे पास और भी बहुत सी गर्ल्स आई है, बॉयज आई है जो आपकी तरह वेल एजुकेटेड है, तो हम आपको क्यों सिलेक्ट करें, उन्हें क्यों ना करें?
Sir, जो मेरी तरह बाहर खड़े हुए हैं मैं उनसे तो खुद को कंपेयर नहीं कर सकती, पर मैं अपने बारे में बताना चाहती हूँ कि मैं वेल एजुकेटेड हूँ और सर मैं खुद को कहीं भी एडजस्ट कर लूँगी और मैं ईमानदारी से कार्य करूँगी और मेरे को अपनी स्ट्रेंथ्स दिखाने का एक मौका दीजिए।
ओके काजल, आप अकेले काम करना पसंद करती हैं या टीम में?
सर, ज़रूरत पड़ने पर मैं अकेले भी काम कर सकती हूँ और ज़्यादा मैं प्रेफर टीम में काम करने में देती हूँ।
ओके, और ऑब्वियस है कि if we work in team we can achieve more. Kajal, इस जॉब के लिए आपको अपना घर छोड़ना होगा, हो सकता है आपको बाहर जाना पड़े, तो आप एडजस्ट कर लेंगे?
यस सर, मैं एडजस्टेबल नेचर हूँ और मेरे अंदर होम सिकनेस नहीं है और कश्मीर टू कन्याकुमारी मेरे लिए सेम है।
ओके काजल, मान लीजिए इस बार आपका सिलेक्शन नहीं होता तो आप क्या करेंगे?
सर, वैसे तो मैंने बहुत मेहनत करी है और अगर मेरा सिलेक्शन नहीं होता है तो मुझे मेरी वीकनेस पता चल जाएंगी और मैं उन पर वर्क करूँगी और नेक्स्ट टाइम ज़रूर होगा।
काजल, आपके फ्रेंड्स आपके बारे में क्या कहते हैं?
सर, मेरे फ्रेंड्स मेरे बारे में कहते हैं कि मैं जोवियल नेचर की हूँ और मैं बहुत जल्द घुल मिल जाती हूँ।
ओके काजल, क्या आप हमसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहेंगे?
यस सर, वैसे तो मैं पढ़ के आई हूँ, फिर भी मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि एनजीओ के लिए क्या रूल और रेगुलेशंस होते हैं।
ओके, वैसे तो देखिए N G O itself is a big thing जो मैं आपको वन डे में नहीं बता सकता, पर यह बहुत श्योर है कि यदि आप सिलेक्ट होते हैं तो हम आपको प्रॉपर गाइडेंस देंगे। इवन आपको एक बहुत अच्छी ट्रेनिंग मिलती है जिसके अंदर आपको सब कुछ सिखाया जाता है रिगार्डिंग एनजीओ, और उसके बाद ही आप एंटर होते हैं। तो मेरा मानना है कि यदि आप एनजीओ में अपना करियर बनाने जा रहे हैं तो उम्मीद है कि आप सबसे पहले वर्सेटाइल होने चाहिए, एडजस्टेबल होने चाहिए। जैसा कि आपने बोला आपके फ्रेंड्स आपको जॉवियल कहते हैं, तो ये बहुत जरूरी है। और आपने जिस तरीके से अपनी वीकनेस बताई कि आपको बातें करनी बहुत अच्छी लगती है, तो मेरा मानना है कि आपको यहाँ पर पब्लिक डीलिंग भी करनी है, लोगों से ही मिलना है, बातचीत करनी है, तो ये आपकी वीकनेस नहीं, इस फील्ड के अंदर ये आपकी स्ट्रेंथ रहेगी। रियली कीप it up, बहुत अच्छा इंटरव्यू दिया आपने, keep it up, blessings to you.
Thank you sir.